नमस्कार दोस्तों, मैं ओम प्रकाश प्रजापति। आज हम आपको लेकर चलते हैं अयोध्या की ओर। अयोध्या राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा समारोह के बाद आज यानी 23 जनवरी से भगवान राम का दरबार आम भक्तों के लिए खुल गया है। रामलला के दर्शन के लिए आज भारी संख्या में श्रद्धालुओं की भीड़ उमड़ पड़ी है। सुबह तीन बजे से ही रामलला के दर्शन के लिए भक्तों की लंबी कतार लग गई है। भगवान राम की पूजा अर्चना के लिए भक्त राम मंदिर के मुख्य द्वार पर इंतजार कर रहे हैं। राम मंदिर के बाहर उमड़ी भीड़ को देखते हुए सुरक्षा व्यवस्था भी कड़ी की गई है। सोमवार 22 जनवरी को अयोध्या के नवनिर्मित राम मंदिर में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा हुई, जिसके बाद आज से यहाँ यह मंदिर सभी भक्तों के लिए राम मंदिर के कपाट खुल गए हैं। रामलला के दर्शन के लिए दूर दूर से लोग अयोध्या पहुंच रहे हैं। आज पहले दिन ही राम मंदिर के बाहर श्रद्धालुओं की भारी भीड़ देखने को मिली। आज कड़ाके की ठंड में भी लोगों ने सरयू नदी में स्नान किया। राम मंदिर में दर्शन के बाद सुबह सात बजे शुरू हुआ और दोपहर ग्यारह बजकर तीस मिनट तक जारी रहा, जिसके बाद दोपहर दो बजे से लेकर शाम सात बजे तक भक्त रामलला के दर्शन कर सकेंगे। सुबह के छह बजकर तीस मिनट पर भगवान राम का श्रृंगार की आरती होगी और संध्या आरती का समय सात बजकर तीस मिनट पर है। आरती में शामिल होने के लिए भक्तों को पास लेना होगा। यह पास निःशुल्क है, जिसे ऑनलाइन या ऑफलाइन लिया जा सकता है। वहीं मुंबई से अपने परिवार के साथ दर्शन के लिए पहुंचे एक महिला श्रद्धालु ने कहा, हम यहाँ तीन दिन से रुके हुए हैं, दर्शन करके ही जाएंगे। एक अन्य श्रद्धालु ने कहा, यह भीड़ सदा रहेगी और सदा रहनी भी चाहिए। भारतवर्ष की भूमि है। राम जन्मभूमि के मुख्य पुजारी आचार्य सत्येंद्र दास ने बताया कि अयोध्या नगरी दिव्य दिखाई दे रही है। इस समय त्रेता युग की झलक देखने को मिल रही है। अयोध्या भक्तों के समूह से भर गई है। पहले दिन दर्शन के लिए इतने लोग यहाँ उपस्थित हैं कि आज सभी लोग दर्शन नहीं कर पाएंगे। चार हजार संतों के समूह भी यहाँ आए हुए हैं। आज अयोध्या नगरी राममय दिखाई दे रही है। दोस्तों, यह वीडियो और राममय अयोध्या देखकर आपको कैसा लग रहा है, हमें आपके भावपूर्ण कमेंट्स इस वीडियो में चाहिए। नमस्कार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।